नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि कुछ दिन पहले Nepal के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दाहाल Prachanda इंडिया विजिट पर आए थे। लेकिन दोस्तों जैसे ही वो इंडिया से Nepal वापस गए, उनको बहुत बुरी तरह से ट्रोल किया जा रहा है। वजह बताया जा रहा है कि वो जब जाते वक्त पंद्रह Murah Bhains लेकर जब गए हैं तो उनको बहुत ही ज़ोरदार ट्रोल किया जा रहा है। दोस्तों आलम तो यूँ है कि Nepal के संसद में भी उनको बहुत ही ज़्यादा ट्रोल किया गया। यहाँ तक कि कहा गया कि नेपाली प्रधानमंत्री भारत से भैंसे पर चढ़ कर आया है। मतलब कि भाई साहब इतने बुरी तरीके से उनको ट्रोल किया जा रहा था। यहाँ तक कि कई लोगों ने तो ये भी कह रहा था कि भैंस किसका सवारी होता है, तो हम सभी को पता है कि भैंस शनिदेव महाराज का सवारी होता है। जिसके ऊपर शनिदेव महाराज का कृपा हो जाए उसका तो बेड़ा गर्क होना ही है। तो दोस्तों इस चीज़ को लेकर कई लोग लिंक कर रहे हैं कि नेपाली प्रधानमंत्री प्रचंड भैंसे को लेकर इंडिया से जब Nepal आया है तो Nepal पर उनकी कृपा दृष्टि बना हुआ है, यानी शनिदेव महाराज का कृपा दृष्टि बन गया है, तो Nepal का बहुत ही बुरा होने वाला है। तो इस तरीके से उनको ट्रोल किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों इन सभी चीज़ों को अलग रखते हुए, इन सब मजाकों को साइड में रखते हुए मैं यह बताना चाहता हूँ कि भैंसे ये जो गया हुआ है Nepal में, वो केपी ओली के सरकार में ही अप्रोच किया गया था Nepal गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि जो भैंस की प्रजाति है Nepal में उनका जो नस्ल है उनका सुधार किया जा सके। ये जो Murah Bhains का प्रजाति है ये एक तकरीबन 20 से लेकर 40 लीटर तक प्रतिदिन दूध देती है। तो दोस्तों ये बहुत ही उत्तम प्रजाति के भैंसे माना जाता है। तो Nepal सरकार के द्वारा ही अप्रोच किया गया था केपी ओली के सरकार के कैबिनेट द्वारा कि इंडिया से कुछ भैंसें दिया जाए ताकि नेपाली भैंसी यह हैं जिनका जेनेटिक सुधार किया जा सके, उनका प्रजाति जो नस्ल है उनको सुधार किया जा सके। अब दोस्तों बात करते हैं कि मेन जो जड़ है उनको ट्रोल किए जाने का वो सबसे बड़ी वजह यह माना जा रहा है कि Nepal और इंडिया के जितने भी बॉर्डर डिस्प्यूट है जिनमें सबसे मेजर रोल कर रही है कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, उन पर ना बात करके, उस सीमा विवाद पर वन टू वन बात ना करके इन लोगों ने बहुत सारे बातें तो की और भैंसे लेकर जब आए तो उनको ज़्यादा ही मतलब कुछ बुरी तरीके से ट्रोल किया जा रहा था। यहाँ पर दोस्तों आप अपना राय क्या देना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री पुष्प कमल दाहाल प्रचंड को ट्रोल किया जाना चाहिए था या नहीं किया जाना चाहिए था? आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बता सकते हैं। यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि नेपाली जनता को सबसे बड़ी जो आशा थी इंडिया विजिट को लेकर, प्रचंड की जो इंडिया विजिट था उससे ने, नेपाली जनता का सबसे बड़ी जो आशा था वो वही था कि लिपुलेख लिम्पियाधुरा और काला पानी का जो इशू है उसको सॉल्व किया जा सके। तो दोस्तों वहाँ पर इसके बारे में कुछ बात ही ना हुआ और देखिए सहयोग ऐसा बना कि उसी विजिट के दौरान इंडिया गवर्नमेंट के द्वारा ये चीज़ अप्रोच किया गया पंद्रह Murah Bhains का। दोस्तों यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन ये सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि क्या वो पंद्रह भैंसिया जो Murah Bhains Nepal गया हुआ है वो सच में जो रियल किसान है उनको मिलेगा या नहीं, सबसे क्वेश्चन वाली बात यह है। दोस्तों यहाँ पर भारत के ही जैसा Nepal में भी देखा जाता है कि जो भी मंत्रियों की बस्ता ढोता है, जो उनकी चमचागिरी करते हैं, उनको ही ज़्यादा बेनिफिट मिलता है सरकारी योजनाओं का या कुछ भी अनुदान में आता है तो उनको ही ज़्यादा इन सब चीज़ों का लाभ देखने को मिलता है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी जो क्वेश्चन मार्क है वो वहीं खड़ा होता है कि क्या रियल किसानों को उस प्रजाति का भैंसी मिल पाएगा या नहीं। आप अपना राय कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद।